सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv channel के तरफ से भी नमस्कार। जी हाँ, आप सभी दीदियों का इस चैनल को बहुत सारा प्यार मिल रहा है, इसके लिए आप सभी का मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। जी हाँ, आप सभी दीदियों से अनुरोध है कि आप लोग SHG में, जी हाँ, स्वयं सहायता समूह को अच्छे से चलाइए और रजिस्टर को मेंटेन करते रहिए। जी हाँ, अब पांच सूत्रों का आप लोग जरूर पालन कीजिए, क्योंकि पांच सूत्र अगर आप पालन करेंगी तब आपका समूह कभी नहीं टूटेगा। जी हाँ, समूह को चलाने का ये पांच सूत्र बहुत बड़ा काम कर रहा है। सभी दीदी से अनुरोध है कि आप लोग पांच सूत्र अगर पालन करेंगे तो आपका समूह कभी नहीं टूटेगा। जी हाँ, चलिए दीदी, आज ज़्यादा बात नहीं करूँगी, मेन टॉपिक की तरफ आती हूँ। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह की महिला, आप सभी अटल पेंशन योजना का लाभ जरूर उठाएं। आइए जानते हैं अटल पेंशन योजना के बारे में। जी हाँ, अटल पेंशन योजना है क्या? जी हाँ, अटल पेंशन योजना बुढ़ापे में पेंशन का सहारा जानिए कैसे पाएं, हर महीने पाँच हजार रुपये। अटल पेंशन योजना बुढ़ापे में पेंशन का सहारा जानिए कैसे पाएं, हर महीने पाँच हजार रुपये। अटल पेंशन योजना केंद्र सरकार ने साल 2015 में अटल पेंशन योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत 60 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को मासिक पेंशन प्रदान की जाती है। देश के नागरिकों के जीवन को सुविधाजनक बनाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कई योजनाओं की शुरुआत की है। इन्हीं में से एक अटल पेंशन योजना है। भारत का कोई भी नागरिक अटल पेंशन योजना का लाभ उठा सकता है। इस योजना के तहत लोगों को 60 साल की आयु के बाद पाँच हजार रुपये मासिक पेंशन प्रदान की जाती है। कैसे करें आवेदन? जी हाँ, आइए जानते हैं कैसे करें आवेदन। भारत के 18 से 40 वर्ष की आयु के बीच, जी हाँ, भारत के 18 से 40 वर्ष के बीच आयु के बीच का कोई भी नागरिक अटल पेंशन योजना का लाभ उठा सकता है। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदन कर सकते हैं।
इस योजना के लिए आपको हर माह कुछ राशि निवेश करनी होती है, उसी के आधार पर आवेदक को पेंशन प्रदान की जाती है। अगर आप दीदी प्रति माह बयालीस रुपये, जी हाँ, प्रति माह बयालीस रुपये अटल पेंशन योजना में जमा करती हैं तो साठ वर्ष की आयु के बाद आपको एक हज़ार रुपये मासिक पेंशन प्रदान की जाएगी। अगर आप प्रति माह दो सौ दस रुपये अटल पेंशन योजना में जमा करती हैं तो आपको साठ वर्ष की उम्र के बाद पाँच हज़ार रुपये मासिक पेंशन प्रदान की जाएगी। इस योजना के तहत आवेदक को एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये के बीच पेंशन प्रदान की जाती है। आइए जानते हैं दीदी किन दस्तावेजों की होगी आवश्यकता। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदक के नाम पर किसी भी बैंक खाता होना चाहिए। साथ ही आपका आधार कार्ड नंबर भी आपके बैंक अकाउंट से लिंक होना चाहिए। आवेदक का योजना के लिए आवेदन करते समय आपका, जी हाँ, अपना आधार कार्ड नंबर प्रविष्ट करना पड़ता है। इसके साथ ही आपको आवेदन करते समय स्थायी पते का एक प्रमाण पत्र भी प्रस्तुत करना होगा। आवेदन की प्रक्रिया में आपको अपना मोबाइल नंबर भी प्रविष्ट करना होगा। योजना के लाभ। आप अटल पेंशन योजना के तहत जो भी राशि जमा करती हैं वह आयकर से मुक्त होती है। अगर 60 वर्ष की आयु से पहले या बाद में ही आवेदक की मृत्यु हो जाती है तो उसके जीवन साथी को पेंशन का लाभ प्रदान किया जाएगा। अगर आवेदक और उसके जीवन साथी दोनों की ही मृत्यु हो जाती है तो नामिनी को पेंशन की राशि प्रदान की जाती है। एक व्यक्ति को अगर दीदी पाँच हज़ार रुपये का पेंशन चाहिए तो, जी हाँ, अगर एक व्यक्ति को पाँच हज़ार तक का पेंशन चाहिए तो उम्र अगर उसकी अठारह वर्ष है तो उसका दो सौ दस रुपया लगता है और अगर उम्र चालीस वर्ष है तो चौदह सौ चौवन रुपये वार्षिक लगते हैं। यह किस्त साठ वर्ष तक जमा करना होगा। जी हाँ, जब तक साठ वर्ष के नहीं होंगे तब तक आपको ये रकम जमा करनी होगी।
अटल पेंशन खाता ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही आप भर सकते हैं। यह पैसा डूबता नहीं है दीदी। कितने लोग को दिमाग में रहता है कि ये पैसा हमारा भरेंगे, बाद में नहीं मिलेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। इस योजना का लाभ आप सभी ज़रूर उठाएं। जी हाँ, क्योंकि ये पैसा साठ साल के बाद आपको मिलेगा, फिर आप नहीं रहे तो आपके वाइफ को मिलेगा। उसके बाद अगर दोनों लोग नहीं रहे तो आपके नामनी को, जी हाँ, आपके नामनी को साढ़े आठ लाख रुपए, जी हाँ, आपके नामनी को साढ़े आठ लाख रुपए दे दिए जाएंगे। यह पैसा आपको भारत सरकार के द्वारा मिलेगा। जी हाँ, अटल पेंशन योजना, इसका पैसा जो है आपको भारत सरकार के द्वारा दिया जाएगा। तो आज के वीडियो में दीदी बस इतना ही। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि काफ़ी सभी दीदियों को दुविधा है कि मेरा पैसा डूब जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। इसके बारे में आप विस्तार से जानिए। जी हाँ, अटल पेंशन योजना के बारे में आप विस्तार से दीदी जानिए और इसका लाभ आप ज़रूर उठाएं। अगर आप बयालीस रुपये किस्त भरती हैं तो आपको एक हज़ार मिलेंगे पेंशन, और अगर दो सौ दस रुपये भरती हैं तो पाँच हज़ार पेंशन मिलेगा। जी हाँ, फिर से एक बार बता दूँ, एक व्यक्ति पाँच हज़ार अगर पेंशन लेना चाहता है, उम्र अगर उनकी है अट्ठारह वर्ष, जी हाँ, उम्र अगर उनका अठारह वर्ष है तो उनको दो सौ दस रुपया वार्षिक भरना होगा। अगर उनकी उम्र चालीस वर्ष है तो उनकी किस्त चौदह सौ चौवन रुपये पड़ेगी। यह रकम साठ वर्ष तक जमा करनी होगी। जी हाँ, साठ वर्ष के बाद यह आपको पेंशन पाँच हज़ार रुपये मिलेगा। आप नहीं रहे तो आपके वाइफ को मिलेगा। अगर दोनों ही नहीं रहे तो ये जमा राशि आपकी, आपके नामनी को साढ़े आठ लाख रुपए, जी हाँ, दे दिए जाएंगे। और यह पैसा देगा कौन? जी हाँ, भारत सरकार देगी। तो आज के वीडियो में दीदी इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो शेयर ज़रूर कर दें और लाइक ज़रूर कर दें, और ज़्यादा से ज़्यादा दीदी आप भी सब्सक्राइब करिए और समूह की महिलाओं को भी सब्सक्राइब कराइए, क्योंकि Prerana tv channel के द्वारा स्वयं सहायता में होने वाली हर समस्याओं के बारे में जानकारी दी जाती है। तो आज की वीडियो में इतना ही दीदी, धन्यवाद।